Hello children, hello all of you. आज से हम आपकी क्लास सिक्स की इंग्लिश स्टार्ट कर रहे हैं। ये आपकी यूपी बोर्ड की है। ओके, यूपी बोर्ड की क्लास सिक्स की इंग्लिश है। इस बुक का आपका नाम क्या है? आपकी सिक्स क्लास की बुक का इंग्लिश का रैम्बो। ठीक है, इसका नाम क्या है आपकी बुक का? ये आपकी बुक का नाम रैम्बो है। इसे हम आज से पढ़ेंगे। इसका फर्स्ट चैप्टर आज हम पढ़ने वाले हैं। नेम ऑफ दिस चैप्टर, इस फर्स्ट चैप्टर का नाम क्या है आपकी? Learning Together. ठीक है, लर्निंग का मतलब क्या होता है? सीखना। टुगेदर का मतलब होता है साथ साथ। ठीक है, साथ साथ सीखना, Learning Together, साथ साथ सीखना। यहाँ पर आपको पोयम एक दी गई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Six grade is a special place. ठीक है, सिक्स ग्रेड का क्या मतलब है? सिक्स का मतलब होता है छः। ठीक है, तो सिक्स का मतलब क्या है? छः। ग्रेड कहते हैं श्रेणी को। ठीक है, तो आप क्लास सिक्स में आ चुके हैं, आप कक्षा छः में आ चुके हैं। स्पेशल प्लेस का मतलब होता है एक खास स्थान। ठीक है, स्पेशल का मतलब होता है विशेष, खास, और प्लेस का मतलब है स्थान। ठीक है, तो सिक्स ग्रेड छठी श्रेणी एक खास स्थान है। ठीक है, क्या मतलब है इस लाइन का? छठी श्रेणी एक खास स्थान है। See the big smile on my face. ठीक है, सी मतलब देखना, देखिए, बिग मतलब बड़ी सी, स्माइल कहते हैं मुस्कुराहट को, ऑन my face का मतलब है मेरे चेहरे पर, मेरे चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट देखिए। See a big smile on my face, मेरे फेस पर, मेरे चेहरे पर एक बड़ी सी स्माइल देखिए। Our class is a great team. ठीक है, हमारी क्लास, अवर मतलब हमारी, क्लास कहते हैं कक्षा को, ग्रेट मतलब बड़ी सी, महान, हमारी कक्षा एक महान टीम है। ठीक है, ग्रेट का मतलब महान होता है। हमारी कक्षा एक ग्रेट टीम है, हमारी कक्षा एक महान टीम है। We make our teacher beam. Beam का मतलब क्या होता है? बीम का मतलब होता है खुश या फिर प्रसन्न। ठीक है, टीचर कहते हैं शिक्षकों को, अवर मतलब हमारे। ठीक है, हम हमारे शिक्षकों को खुश रखते हैं। ठीक है, हम हमारे शिक्षकों को खुश रखते हैं। We work hard each busy day. ठीक है, हार्ड का मतलब क्या होता है? कड़ी मेहनत। ठीक है, वर्क का मतलब होता है काम, तो हम कड़ी मेहनत करते हैं, हम कड़ा परिश्रम करते हैं। ईच बिजी डे, ईच मतलब हर एक, बिजी कहते हैं व्यस्त को, डे कहते हैं दिन को। हर एक व्यस्त डे में, हर एक बिजी दिन में हम कड़ी मेहनत करते हैं। Then out to the yard to play. ठीक है, यार्ड किसको बोलते हैं? यार्ड का मतलब होता है फील्ड। ठीक है, जगह। हम आउट का मतलब है यहाँ पे बाहर, प्ले मतलब खेलना, हम बाहर खेलने जाते हैं। देन फिर जब हम पढ़ाई कर लेते हैं तो उसके बाद हम क्या करते हैं? हम बाहर खेलने जाते हैं। ठीक है, then out to the यार्ड टू प्ले, खेलने के लिए हम बाहर जाते हैं, ठीक है। यार्ड का मतलब आप याद रखेंगे, यार्ड का मतलब मैदान होता है, खेलने के लिए बाहर जाते हैं ना मैदान में या फील्ड में या पार्क में, ठीक है। तो यार्ड का मतलब होता है मैदान। मल्टीप्लिकेशन इज फन, मल्टीप्लिकेशन किसे कहते हैं? गुणा को। इज फन, मल्टीप्लिकेशन क्या है? फन है। फन का मतलब क्या होता है? मजाकिया होना। लेकिन यहाँ फन का मतलब क्या है? मजेदार होना, ठीक है। तो मल्टीप्लिकेशन जो है गुणा करना मजेदार है। गुणा कैसा है? गुणा मजेदार है, ठीक है। गुणा कैसा है? मजेदार है। Nine times nine is eighty one, ठीक है। नाइन, नाइन किसको बोलते हैं? नौ को बोलते हैं, ठीक है। ये नाइन है आपका। तो नौ को जब हम नाइन टाइम करेंगे, नौ को हम नौ बार इस तरह से आप लिखकर जोड़ेंगे, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा? या नाइन इंटू नाइन आप करेंगे तो क्या बन जाएगा? ये, ये आपका बन जाएगा एट्टी वन, ठीक है। कितना बन जाएगा? Nine into nine eighty one. या नाइन को आप नाइन टाइम ऐसे करके अगर प्लस करेंगे तब भी क्या बन जाएगा? एट्टी वन, ठीक है। तो यहाँ आपको क्या बता रहे हैं कि नाइन टाइम्स, टाइम्स का मतलब है बार, ठीक है। नाइन नाइन टाइम्स, अगर नाइन को आप नाइन टाइम करेंगे तो क्या बन जाएगा? एट्टी वन आ जाएगा आपका, ठीक है। तो नाइन टाइम्स नाइन, नाइन को हम नाइन टाइम्स अगर लेंगे तो क्या आ जाएगा? एट्टी वन बन जाएगा, यानी कि इक्यासी बन जाएगा, ठीक है। हिंदी में कहेंगे इक्यासी। Learn the math facts one through ten, ठीक है। लर्न मतलब सीखना, ठीक है। फैक्ट बोलते हैं तथ्यों को। फैक्ट का मतलब क्या है? तथ्य होते हैं, तथ्यों को बोलते हैं, ठीक है। तो लर्न मैथ फैक्ट, मैथ के जो मैथमेटिक्स के गणित के, गणित के जो फैक्ट होते हैं, one through ten, one through ten का क्या मतलब है यहाँ? एक से दस तक गणित के तथ्यों को याद करना, ठीक है। टेन का मतलब होता है दस, तो एक से दस तक गणित के तथ्यों को याद करना। Practice again and again, practice का मतलब क्या है? अभ्यास, ठीक है। प्रैक्टिस का मतलब अभ्यास है। अगेन एंड अगेन का मतलब है बार बार, ठीक है। अगेन का मतलब दोबारा, बार बार, अगेन एंड अगेन का मतलब है बार बार। तो हमें बार बार अभ्यास करना चाहिए। Play a game, sing a song, हम गेम खेलेंगे, गेम खेलेंगे और गाने गाएंगे, ठीक है। प्ले अ गेम, हम खेल खेलेंगे। गेम किसको बोलते हैं? खेल को। और प्ले मतलब खेलना होता है, सिंग मतलब गाना, सॉन्ग कहते हैं गाने को, ठीक है। हम खेल खेलेंगे और गाना गाएंगे।
Lots of fun all year long. Lots का मतलब क्या होता है? बहुत ज़्यादा, ठीक है? लॉट्स का मतलब है बहुत ज़्यादा। Lots of fun all year long, पूरी वर्ष हम खूब मज़े करेंगे, ठीक है? फन का मतलब मज़ा करना है यहाँ पे। ऑल ईयर का मतलब है पूरी साल, ठीक है? हम पूरे साल खूब मज़े करेंगे। बुक्स टू रीड, किताबें पढ़ेंगे, ठीक है? रीड मतलब पढ़ना, बुक्स कहते हैं किताबों को, हम किताबें पढ़ेंगे। पोयम्स टू सी, और पोयम कहेंगे, कविता कहेंगे, सी मतलब कहना, तो और कविताएं कहेंगे। Learning new things every day, learning मतलब होता है सीखना, न्यू मतलब नई, थिंग्स कहते हैं चीज़ों को, एवरी डे मतलब हर दिन, ठीक है? तो हम हर दिन नई नई चीज़ों को सीखेंगे, ठीक है? Learning new things every day, हर दिन हम नई नई चीज़ों को सीखेंगे। रीडिंग, राइटिंग, स्पेलिंग टू, पढ़ना सीखेंगे, रीडिंग मतलब पढ़ना, राइटिंग, राइटिंग मतलब लिखना सीखेंगे, राइटिंग करेंगे, सुंदर सुंदर राइटिंग बनाएंगे, स्पेलिंग और हम वर्तनी याद करेंगे। टू मतलब भी, इस टू का मतलब क्या होता है? टी डबल ओ टू, भी इसका मतलब होता है, ठीक है? तो हम पढ़ेंगे, लिखेंगे और वर्तनी याद करेंगे। So much to learn, much to do. So much मतलब बहुत ज़्यादा, सो मच टू लर्न हम सीखेंगे, हम याद करेंगे, मच टू डू और खूब करेंगे, ठीक है? डू का मतलब करना होता है, मच मतलब बहुत, सो मच मतलब बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा हम पढ़ेंगे, हम याद करेंगे और करेंगे। क्या क्या करेंगे? हिस्ट्री, ज्योग्राफी और साइंस टू। हम हिस्ट्री को पढ़ेंगे, इतिहास पढ़ेंगे और ज्योग्राफी पढ़ेंगे, भूगोल जो होती है आपकी, और साइंस पढ़ेंगे, साइंस मतलब विज्ञान, ठीक है? We even learn about ocean blue, और हम सीखेंगे, लर्न मतलब पढ़ेंगे, अबाउट मतलब बारे में, किसके बारे में पढ़ेंगे? ब्लू ओशन के बारे में, महासागर के बारे में, नीले महासागर के बारे में भी हम पढ़ेंगे। Working hard till the year end, साल के अंत तक हम कड़ी मेहनत करेंगे। वर्किंग हार्ड का मतलब क्या होता है? कड़ी मेहनत करना। टिल का मतलब क्या होता है? तक, ठीक है? सा और एंड का मतलब आखिरी तक, ईयर कहते हैं साल को, तो साल के आखिरी तक हम कड़ी मेहनत करेंगे। We are classmates and good friends, हम क्लासमेट्स हैं, सहपाठी हैं, क्लास जो एक, एक ही क्लास में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको क्लासमेट बोलते हैं, ठीक है? और हम दोस्त भी हैं, फ्रेंड्स कहते हैं मित्र को, ठीक है?
मित्र या दोस्त को, और हम अच्छे दोस्त भी हैं, हम सहपाठी हैं और अच्छे दोस्त हैं। We are classmates and good friends. हम सहपाठी हैं, क्लास क्लासमेट्स का मतलब होता है सहपाठी और गुड फ्रेंड्स का मतलब है अच्छे दोस्त, ठीक है। हम अच्छे हम अच्छे दोस्त हैं और सहपाठी हैं। वी आर प्राउड, प्राउड मतलब गर्व होना, हमें गर्व है। वी आर प्राउड, प्राउड का मतलब होता है गर्व करना, ठीक है। वी आर प्राउड, हमें गर्व है। Of progress we have made, ठीक है, हमें अपनी प्रोग्रेस पर, हमें अपनी प्रगति पर गर्व है। We are getting ready for seventh grade, हम सेवन्थ ग्रेड जाने के लिए तैयार हैं, ठीक है। सातवीं कक्षा में जाने के लिए, सातवीं श्रेणी में जाने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। सेवन्थ ग्रेड का क्या मतलब है? सातवीं कक्षा में जाने के लिए, सेवन्थ ग्रेड में जाने के लिए, सातवीं श्रेणी में जाने के लिए। रेडी मतलब तैयार, वी आर गेटिंग रेडी, हम रेडी हैं, हम तैयार हैं, सातवीं कक्षा में जाने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सब बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। Six grade is a special place, जो सिक्स ग्रेड है, छठी ग्रेड है, वो क्या है? एक खास स्थान है। प्लेस कहते हैं स्थान को, ठीक है। स्पेशल मतलब खास, विशेष स्थान है। छठी श्रेणी एक विशेष स्थान है। See the big smile on my face, मेरे चेहरे पे एक बड़ी सी स्माइल है। बिग मतलब बड़ी सी, ठीक है, बिग का मतलब बड़ा होता है, स्माइल कहते हैं मुस्कुराहट को। ऑन माय फेस मतलब हमारे चेहरे पर, मेरे चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कुराहट आप देख सकते हैं। सी मतलब देखना। See the big smile on my face, मेरे चेहरे पर बड़ी सी स्माइल देखिए, ठीक है। तो ये आपकी छोटी सी पोयम थी, आई होप आपको समझ में आया होगा। हम इस बुक में आपकी पोयम के कराएँगे, आपका चैप्टर डिस्कस करने के बाद इसकी जो भी आपके क्वेश्चन आंसर एक्टिविटी है वो भी हम साथ साथ करेंगे, ठीक है। तो आप वीडियो मेरे साथ बने रहिए। अब यहाँ पर आप कुछ न्यू वर्ड आपको दिए गए हैं, ठीक है, उन्हें आपको लर्न करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ न्यू वर्ड हैं आपके आए हुए, नए शब्द हैं जिन्हें आपको याद करना है। यहाँ पे वर्ड दिए गए हैं, इनका प्रोनाउंसिएशन दिया गया है और मीनिंग दी गई है, जिन्हें आप खुद से भी पढ़ सकते हैं। ग्रेड का मतलब होता है श्रेणी, ठीक है। ग्रेड का मतलब क्या है? श्रेणी। बीम का मतलब होता है खुश, प्रसन्न होना, ठीक है। बच्चे अपने टीचर को कैसे कैसे खुश रख रहे थे? समय पे अपना होमवर्क करके, समय पे अपना होमवर्क बुक करते थे और अपने टीचर का कहना मानते थे, ठीक है। इस तरह से वो अपने टीचर को बीन बना रहे थे, खुश कर रहे थे, ठीक है। यार्ड का मतलब क्या होता है? मैदान या फील्ड, ठीक है। यार्ड कहते हैं मैदान को, जहाँ बच्चे खेलने जाते हैं, जहाँ खाली स्थान होता है। फैक्ट्स बोलते हैं तथ्यों को, ठीक है। फैक्ट्स का मतलब क्या है? तथ्य।
ओशियन, ओशियन कहते हैं महासागर को, ठीक है। ओशियन किसको बोलते हैं? महासागर को। आपको इनकी स्पेलिंग भी याद करनी है, ठीक है। प्रोग्रेस का मतलब होता है प्रगति, ठीक है। प्रोग्रेस का मतलब क्या होता है? प्रगति होता है, ठीक है। तो इनकी स्पेलिंग आप याद करेंगे। नाउ या आपको क्वेश्चंस कुछ दिए गए हैं जो आपको कंप्लीट करने हैं। कंप्रीहेंशन क्वेश्चन, ठीक है। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। ये आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन का मतलब क्या है? नीचे दिए गए कुछ क्वेश्चन हैं, उनके आपको आंसर देने हैं, ठीक है। फर्स्ट इज, फर्स्ट में क्या पूछा गया है आपसे? How do you make your teacher beam. आप अपने शिक्षक को खुश कैसे करते हैं, ठीक है, या आप अपने शिक्षक को खुश कैसे रखते हैं, अपने टीचर्स को, अपने शिक्षकों को आप खुश कैसे रखते हैं, ठीक है। टीचर्स का मतलब है बहुत सारे टीचर्स, शिक्षक, ठीक है। और बीम का मतलब बताया था मैं ऊपर कि खुशी होता है, प्रसन्नता होता है। मेक मतलब करना, अपने टीचर को आप किस तरह से खुश करते हैं या खुश रखते हैं। तो कैसे रखते हैं? बच्चे टीचर का, टीचर की बात मानते हैं और समय पे अपना गृह कार्य कंप्लीट करके वो टीचर को खुश रखते हैं, ठीक है। तो आप इसका आंसर क्या लिखेंगे कि by listening to the teachers attentively. Attentively का मतलब क्या होता है? ध्यानपूर्वक, ठीक है। अपने टीचर की बात को ध्यानपूर्वक सुनकर एंड डूइंग होमवर्क टाइमली, और समय पर कार्य करके, समय पर गृह कार्य पूरा करके we make our teacher beam, ठीक है, हम हमारे टीचर को खुश रख सकते हैं। इसका आंसर यहाँ पे देखिए डिस्प्ले हो रहा होगा, आपको दिख रहा होगा, आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या लिखेंगे आप? By listening to the teachers attentively. Attentively का मतलब होता है ध्यानपूर्वक, ठीक है। लिसन मतलब होता है, लिसनिंग मतलब सुनना, ठीक है। टीचर्स कहते हैं शिक्षकों को, आप अपने शिक्षकों की बात ध्यानपूर्वक सुनकर and doing our homework timely. Timely का मतलब होता है समय पर। होमवर्क कहते हैं गृह कार्य को, अवर मतलब अपना, डूइंग मतलब करना, ठीक है। आप अपना होमवर्क, अपना गृह कार्य समय पर करके do make our teacher beam, आप अपने टीचरों को प्रसन्न रख सकते हैं, ठीक है। बी हमारे लिए आया है, हम हमारे टीचरों को प्रसन्न रख सकते हैं, ठीक है। बी मतलब हम, मेक अवर टीचर्स बीम, हम अपने टीचरों को प्रसन्न रख सकते हैं, खुश रख सकते हैं समय पर अपना गृह कार्य करके और टीचर्स की बात ध्यान से सुनकर। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। Next is second B part में पूछा गया आपसे, what new things do you learn every day.
एवरी डे का मतलब होता है हर दिन, लर्न मतलब सीखना, थिंग्स कहते हैं चीज़ों को, ठीक है, न्यू मतलब नई। आप हर दिन कौन कौन सी नई चीज़ें सीखते हैं? व्हाट न्यू थिंग्स, क्या नई चीज़ें हैं, डू यू लर्न जिन्हें आप सीखते हैं, एवरी डे हर दिन आप सीखते हैं, ठीक है। तो हर दिन वो कौन कौन सी नई चीज़ें हैं जिन्हें आप सीखते हैं। फ्रॉम एवरी डे क्या क्या सीखते हैं आप? एवरी डे आप नए नए सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो नए नए सब्जेक्ट से आप बहुत सारी चीज़ें सीखते होंगे, है ना, नए नए विषयों से। तो आप क्या बता सकते हैं? From every subject we learn new things every day, even in activities like music, dance, sports, we learn new techniques, methods and ways. ठीक है, हर विषय से हम रोज नई चीज़ें सीखते हैं, यहाँ तक कि संगीत, नृत्य और खेल जैसी गतिविधियों से भी हम नई नई चीज़ें सीखते हैं, तकनीकी सीखते हैं, है ना। तो यहाँ आपका आंसर डिस्प्ले हो रहा है सेकंड का, ये बी का आंसर है आपका, ठीक है। तो आप देख कर नोट डाउन कर सकते हैं। तो क्या लिखेंगे आप? From every subject, every subject का मतलब होता है हर एक विषय से, ठीक है। एवरी मतलब हर एक, फ्रॉम का मतलब है से, ठीक है, हर एक विषय से। वी लर्न, हम सीख सकते हैं, हम सीखते हैं। New things every day, new things मतलब नई नई चीज़ें सीखते हैं। एवरी डे मतलब हर दिन, हर दिन हम हर एक विषय से नई नई चीज़ें सीखते हैं। इवन इन एक्टिविटी, यहाँ तक कि गतिविधियों से भी। एक्टिविटीज का मतलब क्या होता है? गतिविधियाँ। गतिविधियाँ क्या क्या होती हैं? जैसे आप खेलते हैं, ठीक है, म्यूजिक सुनते हैं, गाना गाते हैं या डांस करते हैं, ठीक है। लाइक जैसे कि म्यूजिक, ठीक है, डांस जो आप नाचते हैं, एंड स्पोर्ट्स और आप जो खेल खेलते हैं उनसे भी आप सीखते हैं। वी लर्न न्यू टेक्निक्स, हम नई नई टेक्निक्स सीखते हैं। We learn new techniques, methods and way, ठीक है, और नए नए तरीके, तरीकों से हम नई नई चीज़ें सीखते हैं। तो आप इसका आंसर इसे लिख सकते हैं। Third is name the subject you study in the in your class. उन सब्जेक्ट के, उन विषयों के नाम बताइए। सब्जेक्ट से मतलब विषय, यू स्टडी जिन्हें आप पढ़ते हैं, इन योर क्लास, जो सब्जेक्ट आप अपनी क्लास में पढ़ते हैं उन सब्जेक्ट के आपको नाम बताने हैं, उन विषयों के आपको नाम बताने हैं, ठीक है। तो ये तो आप आसानी से बता सकते हैं कि आप क्या-क्या पढ़ते हैं, है ना। तो ये आपका सी का आंसर है, ठीक है, थर्ड वाले का आंसर है ये आपका।
आप लिखेंगे वी स्टडी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जो जो आप पढ़ते हैं उन सबके आप नाम बता सकते हैं, ठीक है। और ज्योग्राफी और civics, science, English, Hindi and mathematics, या आपके और कोई सब्जेक्ट हैं तो आप उनका नाम भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आप आसानी से कर लेंगे, आप क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ते हैं उनका नाम आप लिख लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट डी में आपसे पूछा गया है how do you enjoy with your friends in school. आप अपने दोस्तों के साथ स्कूल में कैसे मजे करते हैं। हाउ डू यू एंजॉय, आप किस तरह से एंजॉय करते हैं, कैसे आप मजे करते हैं। विद योर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ, इन स्कूल, स्कूल में आप अपने दोस्तों के साथ कैसे एंजॉय करते हैं। तो कैसे कैसे आप एंजॉय करते हैं ये आप बताएंगे। तो इसका आंसर आप डी का क्या लिखेंगे, आप इसमें चेंजेस भी कर सकते हैं, ठीक है। आप अगर और कोई आपका तरीका है एंजॉय करने का तो वो भी आप लिख सकते हैं इसमें, नहीं तो आप इसमें क्या बताएंगे, वी स्टडी टुगेदर, हम साथ साथ पढ़ते हैं। आप क्योंकि सभी बच्चे एक क्लास में एक साथ पढ़ते होंगे तो वी स्टडी टुगेदर, हम साथ साथ पढ़ते हैं। प्ले टुगेदर, हम साथ साथ खेलते हैं। इन द गेम पीरियड, ठीक है, खेल के समय हम साथ साथ खेलते हैं। And share our tiffin in the break, और ब्रेक में लंच के टाइम हम अपना खाना, अपना टिफिन साझा करते हैं। शेयर का मतलब क्या होता है, साझा करना, ठीक है, अपना टिफिन साझा करते हैं। इन आ फ्री पीरियड, और खाली समय में, फ्री पीरियड मतलब खाली समय में, इन आ फ्री पीरियड खाली समय में, we talk at length of a topics of our interest, ठीक है। टॉपिक्स कहते हैं जो भी आपके विषय हैं, जो भी विषय आपको पसंद है, उसमें जो भी चैप्टर आपको पसंद है, ठीक है। टॉक मतलब बात करना, ठीक है। तो हम इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, पसंदीदा, ठीक है। हम हमारे पसंद के विषय पर लंबी लंबी बातें करते हैं, ठीक है। टॉक एट लॉन्ग का मतलब होता है, टॉक एट लेंथ का मतलब होता है लंबी बातें करना, ठीक है, लंबी लंबी बातें करना। हम अपने पसंद के विषय पर लंबी लंबी बातें करते हैं, ठीक है। टॉक का मतलब होता है बात करना, एट लेंथ का मतलब होता है बड़ी बड़ी लंबी लंबी बातें करना, ऑन द टॉपिक का मतलब होता है विषय पर, जो हमारे पसंद का है, इंटरेस्ट मतलब पसंद के, हम अपने विषय पर, अपनी पसंद के विषय पर लंबी लंबी बातें करते हैं, ठीक है। ऐसे आप बता सकते हैं इसका आंसर। चलिए next is match the column A with column B. अब आपको दो कॉलम दिए गए हैं जिनको आपको मैच करना है, ठीक है। ए और बी नीचे दिए गए हैं दूसरे पेज पे, ये देखिए।
ठीक है, तो इनको आपको मैच करना है। Complete the line with the poem. Poem की लाइन को कंप्लीट करते हुए जो हमने अभी पोयम में पढ़ी थी। ठीक है, तो फर्स्ट लाइन क्या है? सी द बिग स्माइल। ठीक है, सी द बिग स्माइल कैसे कंप्लीट करेंगे इसके बाद, बाद वाली लाइन अगर आपने पोयम अच्छे से सुनी है अभी जो मैंने आपको पढ़ाई थी तो आप आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, तो सी अ बिग स्माइल, उसके बाद क्या कहा था बच्चे ने? ऑन माई फेस, देख सकते हैं, देखिए मेरे फेस पर, मेरे चेहरे पर बड़ी सी स्माइल है। ठीक है, तो आप इसका आंसर इसको आप कंप्लीट करेंगे। ठीक है, see the big smile on my face. ठीक है, फिर next is we work hard. We work hard का मतलब कड़ी मेहनत। वर्क हार्ड का मतलब है कड़ी मेहनत, वी का मतलब हम, हम कड़ी मेहनत करते हैं। इसके बाद वाली क्या था इसके बाद में? ईच बिजी डे। ठीक है, हर एक व्यस्त दिन पे हम कड़ी मेहनत करते हैं। ठीक है, we work hard each busy day. Each मतलब हर एक, बिजी मतलब व्यस्त, डे का मतलब होता है दिन। हर एक व्यस्त दिन पर भी हम कड़ी मेहनत करते हैं। नाइन टाइम्स नाइन, नाइन को नाइन टाइम्स करेंगे, नौ बार, नौ को नौ बार करेंगे तो क्या बन जाएगा? एज एटी वन बन जाएगा। ठीक है, नौ को अगर नौ बार आप प्लस करते हैं या नौ को नौ से आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये कितना आ जाएगा? एटी वन। ठीक है, या फिर नौ को आप ऐसे करके आप प्लस करके देख लीजिए, अभी मैंने ऊपर आपको बताया था, इस तरह से आप प्लस कर लीजिए, फिर आप इसको प्लस करके देख लीजिएगा। ठीक है, तो ये कितना बन जाएगा? नौ को अगर नौ टाइम करेंगे, नौ को नौ बार आप करोगे, प्लस करोगे या नौ को नौ से मल्टीप्लाई करोगे तो एट्टी वन मतलब इक्यासी बन जाएगा। ठीक है, बुक्स टू रीड और पोयम टू सेव, किताबों को पढ़ना और कविता को कहना। ठीक है, books to read and poems to say. ठीक है, से का मतलब कहना होता है, रीड मतलब पढ़ना। Reading, writing and spelling too. ठीक है, reading, writing and spelling too से मैच करेंगे। आई होप आपको समझ में आया होगा। ठीक है, नाउ अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ आपको क्या करना है, वर्ड पावर। ठीक है, मेक अ लिस्ट, आपको एक लिस्ट बनानी है ऑफ राइमिंग वर्ड। किसकी लिस्ट बनानी है? राइमिंग वर्ड की। ठीक है, जो थोड़े से मिलते जुलते से हों, राइमिंग वर्ड की आपको लिस्ट बनानी है फ्रॉम अ पोयम, पोयम में जो जो आए हुए हैं। ठीक है, one has been done for you, एक आपके लिए कंप्लीट किया गया है। ठीक है, प्लेस फेस, ठीक है, क्या कंप्लीट करके एक दिया गया आपको, प्लेस और फेस, और बाकी के आपको पोयम में देख के बनाने हैं। ठीक है, चलिए हम देखते हैं। ये मैंने आपके लिए यहाँ कंप्लीट किए हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं। टीम, बीम, ठीक है, जैसे मैच हो रहा है टीम और बीम एक साथ आप कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए टीम और बीम हो जाएगा। फिर डे प्ले, ठीक है, ये रैमिंग बर्ड में आ रहा है। फन वन, ठीक है, फन वन, टेन अगेन। फिर सॉन्ग लॉन्ग, देखिए सॉन्ग लॉन्ग को आप ऐसे देख सकते हैं। फिर डे और every day, to do, to blue, in front, made grade, ठीक है। चलिए इनके मीनिंग मैं आपको एक बार बता देती हूँ फिर से। टीम का मतलब हम ऊपर याद कर चुके हैं, ठीक है। टीम का मतलब होता है ग्रुप, जैसे सारे बच्चे एक साथ मिलकर खेलते हैं ना टीम के रूप में, सब साथ मिलकर काम करते हैं, पढ़ाई करते हैं, साथ मिलकर खेलते हैं, साथ मिलकर खाना खाते हैं, ठीक है। तो कई सारे लोग जब साथ मिलकर काम करते हैं तो उसे टीम कहते हैं, ठीक है। बीम का मतलब खुश या प्रसन्न, डे मतलब दिन होता है, प्ले मतलब खेलना, फन मतलब मजे करना, वन मतलब एक, टेन का मतलब दस होता है, अगेन मतलब फिर से, ठीक है। सॉन्ग कहते हैं गाने को, लॉन्ग मतलब लंबा, डे मतलब दिन, एवरी डे मतलब हर एक दिन, टू का मतलब भी होता है, डू मतलब करना होना, टू का मतलब भी है, टी डबल ओ टू का मतलब ब्लू आप पता है रंग का नाम है, एंड्स मतलब कहते हैं अंत, आखिरी में, फ्रेंड्स कहते हैं मित्रों को, मेड मतलब बनाना, ग्रेड आप जान चुके हैं पोयम में, ठीक है। ग्रेड का मतलब श्रेणी होती है। तो ये आपका चैप्टर था। यहाँ पर आपको एक थॉट दिया गया है, आपको दिख रहा होगा, ये देखिए आपको एक थॉट यहाँ पे दिया गया है ये, ठीक है। अब इस, इस थॉट का क्या मतलब है, education is a way to get success in life. अच्छे अच्छे थॉट्स आपको याद कर लेने चाहिए, ठीक है। एजुकेशन का मतलब होता है शिक्षा, वे मतलब होता है तरीका या रास्ता, सक्सेस मतलब कामयाबी होता है इन लाइफ, ठीक है। एजुकेशन जो शिक्षा है वो कामयाब होने का सबसे अच्छा वे है, तरीका है, ठीक है। तो आप क्या बताएंगे इसमें, शिक्षा जीवन में सफलता पाने का अच्छा जरिया है। शिक्षा जो है जीवन में सफलता पाने का जरिया है, ठीक है। Education is a way to get success in life. Okay, चलिए ये फर्स्ट चैप्टर आपका यहाँ पे ख़त्म होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप इंग्लिश के अलावा किसी सब्जेक्ट का वीडियो बनवाना चाहते हैं तो भी आप मुझे बता सकते हैं। ओके, तो thank you all of you, thank you for watching. हम नेक्स्ट वीडियो में इसका सेकंड चैप्टर करेंगे। ओके, आप मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अगर कोई चीज़ पूछनी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you all of you.